नमस्कार, मैं shambhu Kumar Singh और आप देख रहे हैं National Dastak. आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग चैनल को SUBSCRIBE भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, क्योंकि सत्ता नहीं चाहता है कि हम उनसे सवाल पूछें और जानबूझकर यूट्यूब में जो बैठे मनुवादी हैं वो लगातार डैमेज कर रहे हैं। खैर, आप लोगों पर भरोसा है। और आज की जो बड़ी खबरें जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं, आप जानकर दंग रह जाएंगे कि S C, S T, O B C के सीटों की चोरी हो रही है यूपीएससी में, आईएएस के परीक्षा में, आईएएस में, आईएफएस में। और आज तक भारत में कोई ऐसी वैकेंसी नहीं निकलती है जिसमें एससी एसटी सीटों की चोरी ना हो। लक्ष्मण यादव ने एक और खबर शेयर किया है। और क्या योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाएगा? यूपी में ये सबसे बड़ा विषय है जिस पर लोग बात करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। क्या तमाम चैनल, सोशल मीडिया के चैनल आपको गुमराह कर रहे हैं? क्या कुछ लोग आपको गुमराह कर रहे हैं, फैक्ट नहीं दिखा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार गिर जाएगी, नीतीश जी पाला बदल रहे हैं, रेड्डी नायडू पाला बदल रहे हैं। इस पर भी दिलीप मंडल का एक पोस्ट आया है। अखिलेश यादव ने बड़ा हमला बोला है। शादी में जाकर जो विवाद हुआ था और बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी ने आज देखिए किस तरह से उन्होंने आज एक बड़ी खबर है जो मैं बता रहा हूं कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी ने उत्तराखंड में अपने बैठक की है। और चार गुजराती क्या इस देश को चला रहे हैं? अंबानी, अडानी, नरेंद्र मोदी और अमित शाह, इनका चारों का गुजरात से कनेक्शन है। क्या है सच्चाई? और सबसे बड़ी खबर कल जो मैंने आपको बताया था उसमें मैं एक करेक्शन करना चाहता हूं माफ़ी के साथ कि मुझे शादी में जो लोग गए हुए थे उसमें से एक शख्स ने बताया कि उस शादी में, अंबानी की शादी में अठावले भी थे, उनकी पत्नी भी ब्राह्मण समाज से हैं। और एक सोशल मीडिया पर फोटो वायरल हो रही है कि अंबानी की शादी में जो पुजारी थे उनको नीचे बैठाया गया। तो क्या ये गुजरात में परंपरा है, जब भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी धार्मिक अनुष्ठान करते हैं वहाँ भी पुजारी को नीचे बैठाया जाता है, अंबानी के यहाँ भी नीचे बैठाया गया, हमारे यहाँ तो ऊपर बैठाया जाता है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं। वहीं महाराष्ट्र से एक दुर्भाग्यपूर्ण खबर है कि एक मस्जिद पर फिर से भगवा लहराया गया है, वो भी सोशल मीडिया पर खबर है जो सोशल मीडिया पर आज सबसे ज़्यादा वायरल है। लेकिन आज सबसे पहले बात आईएएस में चोरी की, जो सीटों की चोरी हो रही है वो सबसे बुरी खबर है। और साथ में आपको बताऊंगा किस तरह से किसी का भी घर ढाहा जा सकता है। अब जो नया कानून आया है उसमें जो चाहे थाना एसएचओ, एक दरोगा जिसका घर चाहे उसको ढा सकता है, बुल्डोजर चला सकता है। और पहले था कि अगर किसी का घर ढाना है, किसी का बुल्डोजर चलाना है, किसी की संपत्ति अटैच करनी है तो कोर्ट में बाकायदा साबित करना होता था कि ये संपत्ति अवैध है और उसके बाद कोर्ट ऑर्डर देती थी। लेकिन अब एफआईआर के साथ ही आपके घर पर बुल्डोजर चल सकता है, आपका घर ढाहा जा सकता है। जैसे लखनऊ में पहले बुल्डोजर चला तो मुस्लिम समाज वहाँ ज़्यादा रहता था, तो लोगों ने तालियां बजाई, खुश हुए। अब उन इलाकों में भी बुल्डोजर चलने जा रहा है जहां गैर मुस्लिम ज़्यादा रह रहे हैं, हिंदू रह रहे हैं। दिल्ली में आज वाल्मीकि समाज के घरों पर बुल्डोजर चल गया, वो भी बताऊंगा। चंद्रशेखर आजाद ने ये बड़ा ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और पप्पू यादव ने नीतीश कुमार को लेकर, अगर आप बिहार से हैं और राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं तो आप देख सकते हैं, पप्पू यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के उम्मीदवार होना चाहते थे, राष्ट्रीय संयोजक थे और उन्होंने इंडिया गठबंधन का कॉन्सेप्ट दिया, विपक्षी नेताओं को एकजुट किया, पहली बैठक की, दूसरी बैठक हुई, तीसरी बैठक हुई और अंत में नीतीश कुमार जो है वो इंडिया गठबंधन से निकल गए थे। आखिर क्या वजह थी उनके निकलने की और क्या आज इंडिया गठबंधन में नीतीश कुमार होते तो वो प्रधानमंत्री होते और सत्ता में विपक्षी दल होते? क्या आज नरेंद्र मोदी दोबारा सत्ता में नहीं होते? इन तमाम खबरों पर विश्लेषण है। सबसे पहले यूपी में यूपी को लेकर बहुत जागरूकता फैल रही है, खबरें बहुत आ रही है, लेकिन किसी भी अफवाह से बचिए। मेरी कोशिश होती है कि आपको फैक्ट बताया जाए, अफवाह नहीं। सबसे बड़ी खबर यह है कि योगी आदित्यनाथ के खिलाफ लगातार उनकी पार्टी से आवाज़ तो आ रही है, लेकिन सीधे सीधे योगी आदित्यनाथ पर नहीं, लॉ एंड ऑर्डर पर। आज केशव प्रसाद मौर्य ने भी कहा कि संगठन बड़ा है। निषाद जी जो कि ओबीसी समाज से आते हैं, गठबंधन में हैं, उन्होंने कहा कि हमारे अधिकारी हमारी सुनते ही नहीं हैं। ये भी बड़ी खबर है। तो ये ये सबसे बड़ा, लेकिन सवाल यह है कि वहाँ जो ब्यूरोक्रेसी पर जो सवर्ण समाज का पूरी तरह से कंट्रोल है और अभी S C S T O B C के जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, वो हाशिए पर हैं और सवर्ण समाज का कर्मचारी जो है वो बहुत नाराज़ हैं, दुखी हैं उनके साथ, और वहाँ जातिवाद अपने चरम पर है। और लगातार जिस तरह से S C S T O B C के लोगों के हर अठारह हज़ार शिक्षक भर्ती वाला मामला हो, नौकरियों में जिस तरह से जातिवाद है, तो सबसे ज़्यादा सोशल जस्टिस की धरती यूपी है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती जैसे लोग मुख्यमंत्री रहे हैं, मान्यवर साहब की कर्मभूमि है, तो वहाँ S C S T O B C के लोग पूरी तरह से एकजुट हैं और इसका फ़ायदा इस बार समाजवादी पार्टी को दिखा और ओबीसी ने जमकर वोट दिया और इस वजह से बैकवर्ड समाज के लोग भी काफ़ी संख्या में जीत के आए हैं। तो S C S T O B C के वोट के बगैर अब इस देश में सरकारें नहीं चल सकती है और इसीलिए कहा जा रहा है, कयास लगाया जा रहा है कि किसी पिछड़े को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। उसमें अनुप्रिया पटेल हो सकती हैं, निषाद हो सकते हैं, राजभर हो सकते हैं, शाक्य मौर्य समाज से हो सकते हैं। केशव प्रसाद मौर्य, जिस समय योगी आदित्यनाथ पहली बार सीएम बने थे, केशव प्रसाद मौर्य जो हैं वो बीजेपी के अध्यक्ष थे, कायदे से सीएम पद उनका बनता था, लेकिन वो बाद में डिप्टी सीएम बना दिए गए। राजनीति में कुछ भी होता है, बाद में केशव प्रसाद मौर्य चुनाव हार गए विधानसभा का, फिर पार्टी ने उनको एहसास कराया कि हम आप पर एहसान कर रहे हैं, उसके बाद फिर उनको डिप्टी सीएम बनाया गया।
एक और डिप्टी सीएम बना दिए गए, दो डिप्टी सीएम बना दिए गए, एक ओबीसी और एक ब्राह्मण समाज से। तो योगी आदित्यनाथ को लेकर ये खबरें हैं, अभी तक कोई अपुष्ट खबरें चल रही है, पुष्ट खबरें कुछ भी नहीं है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने आज एक बैठक की है उत्तराखंड के अपने पदाधिकारियों के साथ, ये भी बड़ी खबर है। और चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद जो है वो वो पूरे यूपी में रथ यात्रा निकाल सकते हैं और वो लगातार अपने गृह जिले में और नगीना अपने क्षेत्र में जमे हुए हैं और उन्होंने तय कर लिया है कि वो लगातार सड़कों पर ही रहेंगे। वहीं अखिलेश यादव ने बड़ा हमला बोला है, वो उन पर टीका टिप्पणी हो रही थी, शादी में गए थे, तो उन्होंने कहा है कि जो लोग, जिन लोग की फितरत है मुखबिरी, वही लोग को लड़ाते हैं और देश में चार गुजराती सबसे मजबूत पोजीशन पर है। आर्थिक रूप से गुजरात में अंबानी और अडानी ये दोनों गुजरात से हैं और प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ये दोनों गुजरात से, मतलब चार गुजरात के लोग जो हैं वो देश में सबसे पावरफुल सिचुएशन में हैं। इस तरह की भी है। उसके बाद आपको बताऊंगा आईएएस में कैसे हो रही है सीटों की चोरी, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए जानना। अयोध्या में भाजपाई भ्रष्टाचार का एक और भंडाफोड़, ये पोल नहीं भाजपा सरकार के विकास दावे हैं जो धराशायी हो रहे। छिहत्तर करोड़ के पोल छह माह में धाराशायी हो गए। पार्षदों ने अनियमितता के विरुद्ध खोला मोर्चा, खोदे गए गड्ढों में पानी भर गया, लोग परेशान हैं। ये वो खबर है जो अयोध्या से है, जहां को लेकर एक बड़ा रोड मैप बना था। और सोचिए अगर कोई गैर सवर्ण मुख्यमंत्री होता, गैर सवर्ण बीजेपी सरकार होती तो क्या हाल होता। और एक बड़ी खबर है कि बुल्डोजर को लेकर नया कानून क्या कहता है। आ, नए कानून में है कि अगर अपराध में किसी संपत्ति की संलिप्तता हो या अपराध से कमाई गई होने का विश्वास हो तो वह संपत्ति जांच अधिकारी अटैच कर सकता है, जांच अधिकारी जांच में, और यह संपत्ति आरोपित के नाम से ही नहीं निकटतम संबंधी की भी हो सकती है। दूसरी बात जो है, कानून कहता है कि एफआईआर कहीं भी हो सकती है अपराध क्षेत्र के नाधिकार वाले क्षेत्र में। जैसे पहले था कि अगर तीन सौ छिहत्तर का मामला है, रेप का मामला है तो जीरो एफआईआर हो सकता है, लेकिन अब है कि इस तरह के मामले में भी, जैसे मान लीजिए तमिलनाडु में बीजेपी की सरकार नहीं है या कर्नाटक में बीजेपी की सरकार नहीं है, तो कोई कांग्रेस वाला चाहे कि बीजेपी वाले नेता के खिलाफ एफआईआर कराना है, वो नेता यूपी का है, यूपी में बीजेपी की सरकार है, उस पर एफआईआर नहीं होगा, तो इस पर कर्नाटक में एफआईआर कराओ। जैसे अभी अजीत भारती पर एफआईआर हुआ कर्नाटक में राहुल गांधी को बयान को लेकर, कर्नाटक पुलिस आई अजीत भारती से मिलने, तो वो आएंगे और आप बुल्डोजर लेके आएंगे और आपका घर गिरा देंगे। ये कानून बन गया है। यानी गुजरात में रहने वाले पर एफआईआर तमिलनाडु में हो सकती है, जांचकर्ता पुलिस अफसर उसकी संपत्ति जब्त कर सकता है, इसका उल्टा भी संभव है। अब आप इसके अर्थ, इसका प्रभाव समझिए। पहले किसी की संपत्ति अटैच करने के लिए रीजनेबल ग्राउंड होना जरूरी था, रीजनेबल बिलीफ नहीं। फिर उसे कोर्ट के सामने साबित करके आपको अटैच का ऑर्डर लेना था। अब स्वयं थानेदार के पास पावर है, बुल्डोजर है। और यह लखनऊ की अकबरपुर, अबरार नगर, रहीमनगर, खुर्रमनगर, पंतनगर, इंद्रप्रस्थ कॉलोनी तक सीमित नहीं है।
बदले की राजनीति, करवाहट, दुश्मनी का सामाजिक माहौल जिस तरह से बना है उसे प्रोजेक्ट करके देखें तो यह संभव है कि एक पार्टी के आधे राज्यों की पुलिस बाकी राज्यों के बुल्डोजर पर चढ़कर घूमेगी, क्योंकि आजकल जिस राज्य में जिसकी सरकार है उसके अलग जो है वो एफआईआर दर्ज कराए जा सकते हैं। तो ये बड़ी इस तरह का डर है। और सोचिए आज महाराष्ट्र के कोल्हापुर में ये वीडियो तकलीफ दे है, मैं नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि सांप्रदायिक हिंसा का मामला है। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में एक मस्जिद के ऊपर चढ़कर हथौड़े मारे गए और भगवा लहराया गया है। तो महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने हैं। किसी शायर ने ठीक ही कहा है कि सीमा पर तनाव है, क्या देश में चुनाव है? तो ये तो हुआ राष्ट्रीय चुनाव, अगर प्रधानमंत्री का चुनाव हो, नेशनल चुनाव हो, और देख लो किसी राज्य में हिंदू मुस्लिम है, क्या वहाँ चुनाव तो नहीं है? तो ये बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। अभी भी देश में धर्म की राजनीति सवाब पर है और ये तस्वीरें आपको रुला देगी। ये देखिए, बाकी आगे भी देखिएगा, ये बुल्डोजर चल रहा है। ये शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के वाल्मीकि समाज के लोगों के 250 घरों पर 80-80 साल पहले से रह रहे थे और एक वाल्मीकि समाज का मंदिर भी था, भगवान वाल्मीकि का मंदिर भी था। चार महीने पहले का नोटिस दिखाकर 250 मकानों को जमींदोज कर दिया गया है। तो ये दिल्ली सरकार के गवर्नर को, अमित शाह को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये टैग किया है चंद्रशेखर आज़ाद ने। चंद्रशेखर आज़ाद लगातार इस तरह से गरीब, शोषित, वंचित समाज का मुद्दा उठाते रहते हैं। और ये जज साहब हैं, इन्होंने ये फॉर्मर मध्य प्रदेश के हाई कोर्ट के जज हैं जस्टिस रोहित आर्या, इन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया। आरजेडी की प्रवक्ता पूछ रहे हैं कि इस रिटायरमेंट के बाद टच में थे या पहले से टच में थे, और अब बाद यूपीएससी में बेईमानी की। सोचिए इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर, सोचिए जो लोग एससी एसटी का फर्जी सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं ओबीसी का, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का सर्टिफिकेट कैसे लोग बनवा रहे हैं। पहले तो आपको बता दूं कि अगर आप एससी एसटी, अगर आप ओबीसी हैं, पैंसठ परसेंट वाले ओबीसी हैं, पैंसठ परसेंट आबादी वाले, और अगर आठ लाख रुपए आपकी आमदनी है तो आप क्रीमी लेयर में आ गए, आरक्षण नहीं मिलेगा। और अगर आप जनरल से हैं, आप गैर ओबीसी हैं, जनरल में हैं, तो आप आठ लाख रुपए कमा रहे हैं तो भी आप गरीब हैं। आप विश्वजीत पांडा हैं, आपने 2016 में एनआईटी राउरकेला से बीटेक किया और उसके बाद आपने इंडिया लिमिटेड में नौकरी की। आपके पिताजी सरकारी मास्टर हैं और आपके भाई 2015 बैच के आईआरएस अधिकारी। बावजूद इसके आपने ईबीएस सर्टिफिकेट बनाया और 343 रैंक के साथ यूपीएससी 2023 में हाथ साफ किया। तो किस तरह की बेईमानी सामने आ रही है, सोचिए। ये सब सामने आ रहा है कि I R S का भाई जो है वो बीकर सेक्शन अपने आप को दिखाता है। और एक वैकेंसी आई है जिसमें ओबीसी को उनचालीस सीट है, एससी को तेरा, तेरा, तिरासी, एसटी को सात और ईबीएस को 107 सीट है। ये ऐसा संभव ही नहीं है। सोचिए ओबीसी को 27 परसेंट रिजर्वेशन है, सबसे ज़्यादा होना चाहिए। लक्ष्मण यादव ने ट्वीट किया है। और ये देखिए 448 पोस्ट है जिसमें अनरिजर्व है और, और इसमें 448 में एससी को दो सौ इक्यानवे, एस टी सैंतीस, ई बी एस सौ और ओबीसी एक सौ छब्बीस, टोटल एक हज़ार दो। ये तो समझ में आता है। होम्योपैथिक वाला जो पोस्ट है उसमें एक सौ इकसठ पोस्ट अनरिजर्व को है, एससी को तिरासी, एसटी को सात, ईबीएस को एक सौ सात और ओबीसी को उनचालीस। तीन सौ संतानवे में ओबीसी को उनचालीस कैसे हो गया आप बताइए। सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन है ओबीसी का और दस percent reservation economic weaker section का, एक सौ सात सीटें ऐसे कैसे आ गया? तो इस देश में इन सब बेईमानी पर कोई मुंह नहीं खोलता है क्योंकि आपके नेता नहीं बोलते हैं और इसी तरह से आपका अधिकार छीना जा रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं ये सारे फैक्ट वाली खबरें आपको National Dastak बताएगा, लक्ष्मण यादव बताएंगे, the week बताएगा, दलित दस्तक बता सकता है, लेकिन यहाँ तक कि दिलीप मंडल ही बता सकते हैं, लेकिन आपको कोई रवीश कुमार, अजीत अंजुम, संजय शर्मा, अभिसार शर्मा, ये उनके एजेंडा में ही नहीं है आपकी नौकरी अधिकार की बात। ये आयुषी जैन है, ये यूपीएससी 2020 में पचासवीं रैंक के साथ आईपीएस बनी। इन्होंने नौकरी ज्वाइन तो की लेकिन मैडम को आईएएस का मन था। फिर किसी ने मैडम को ईबीएस सर्टिफिकेट बनाने का नुस्खा बता दिया, इसी के साथ मैडम 2022 में आईएएस बन गई। एक और खबर देखिए जो सबसे ज़्यादा है, ये सोशल मीडिया पर है। यूपी पुलिस परिवार की ओर से सिविल परीक्षा 2021 में Jyoti Mishra, Suresh daughter Suresh Narayan Mishra, SI commissionerate Lucknow को चार सौ बत्तीसवीं rank, Aditya Verma SO Sanjay Kumar police अधीक्षक नगर मिर्जापुर को दो हज़ार दो सौ रैंक एवं चित्रांशु गौतम पुलिस अधीक्षक को छः सौ तीसवीं रैंक पर। इसमें जो ज्योति मिश्रा है उनके नाम को लेकर कहा जा रहा है कि ज्योति मिश्रा जन एससी समाज से दिख रही है। अब ये फैक्चुअल सही है गलत है, लेकिन यहाँ सिर्फ ज्योति लिखा हुआ है, ज्योति मिश्रा नहीं है, तो इसकी मैं पुष्टि नहीं करता हूँ, ये गलत भी हो सकता है। तो इस तरह की चल रही है, लेकिन ये वहाँ कोई और ज्योति भी हो सकती हैं। लेकिन एस सी एस टी का नियम है कि अगर आपके पिता एससी समाज से हैं, रिजर्व कैटेगरी से हैं और उनकी शादी अगर गैर रिजर्व में है तो उनके बच्चे एससी हो सकते हैं। लेकिन अगर कोई डोमिसाइल पिता के आइडेंटिटी से चलता है तो गौतम प्रकाश ने ट्वीट किया है, लेकिन इसकी पुष्टि मैं नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये अभी तय नहीं है कि वही ज्योति हैं या कोई और ज्योति मिश्रा है। और ये तस्वीरें अच्छी सोशल मीडिया पर वायरल है, जहां अंबानी की शादी में आप लोगों ने सबने देखा किस तरह से भीड़ भाड़ थी, लोग तमाम वहां पहुंचे हुए थे और वहां किस तरह से लगातार जो पुजारी हैं उनको नीचे बैठाया गया, ये सोशल मीडिया पर वायरल है। और आज़ादी से के पहले जिनके इतिहास अपनों को धोखा देने का रहा है, उनके मुंह से किसी के संबंध के विषय में कई बार बातें अच्छी नहीं लगती। नकारात्मक लोग नकारात्मक सोचते हैं, इंडिया सकारात्मक है, सकारात्मक रहेगा। अखिलेश यादव की बहुत आलोचना हो रही है, जिस तरह से अंबानी परिवार की शादी में गए हैं, तेजस्वी यादव की आलोचना हो रही है।
और इसको मांझी जी ने कहा कि ये तो फिजूल खर्ची है। तो ये बड़ी खबरें थी जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है और इसलिए मैं कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए, आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। और इस तरह की तमाम खबरों के लिए आपको National Dastak रहना, देखते रहना पड़ेगा। National Dastak आपको एकदम से ऑथेंटिक और वो खबरें दिखाता है जो आपके लिए ज़रूरी है, जिसमें आपके हक अधिकार की बात हो, जहां सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय और संविधान की बात हो। तो ये वो खबरें हैं जो आपके लिए ज़रूरत है, ज़रूरी है। और इसीलिए हम लोग टीवी अखबार के खिलाफ है, क्योंकि टीवी अखबार ये सारी खबरें आपको नहीं बताता है। तो आप लोग अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए, आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। और सोचिए कि कभी भी उन लोगों से दूर रहिए सोशल मीडिया पर। देखिए, बीजेपी के साथ है टीवी अखबार, सोशल मीडिया पर जो सवर्ण पत्रकार है वो कांग्रेस के साथ हैं। हमारी कोशिश है कि जो इस देश के 90% लोग हैं S C, S T, O B C, उनके जो संवैधानिक अधिकार का अधिकार है वो आपको बताया जाए, सिर्फ झूठी कहानियाँ न बताई जाए कि आज सरकार गिरेगी, बनेगी, रहेगी। ये सब झूठ है, फरेब है। चाहे वो अभी पुण्य प्रसून वाजपेयी हो, चाहे दीपक शर्मा हो, चाहे अभिसार शर्मा हो, चाहे संजय शर्मा हो, ये सब दिन भर बीजेपी कांग्रेस, जैसे हिंदू मुस्लिम करता है टीवी अखबार, ये लोग बीजेपी कांग्रेस बीजेपी कांग्रेस करके कोई ये सब झूठ मूठ का आपको गुदगुदाया जाता है। आप कांग्रेस समर्थक हैं तो खुश रहिए। गैर सवर्ण समाज से खासकर लोगों से अपील है कि अपने संवैधानिक, आप एक आम नागरिक है, आपकी ज़िंदगी कैसे अच्छी होगी, आपकी रोजी रोटी कैसे मिलेगी, आपको न्याय अधिकार कैसे मिलेगा, और सरकार के बारे में, टूट फूट के बारे में ऑथेंटिक खबरें जब घटना हो जाए तब, ये सब भविष्यवाणी से सावधान रहिए। ये सिर्फ आपको गुदगुदाने के लिए है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।